Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 24 का application form फिल करते समय काफी सारे डाउट्स होते हैं, जैसे कि एग्जामिनेशन कोड 1 टू 7 तक दिया गया है, कौन सा कोड किस स्टूडेंट के लिए एप्लीकेबल है, इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। कास्ट सर्टिफिकेट application form में अपलोड करना है या नहीं करना चाहिए, इसकी वैलिडिटी क्या होगी, ओबीसी का कास्ट सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी कब सर्टिफिकेट बनवाना है, कब का बना हुआ सर्टिफिकेट चल जाएगा, इसके विषय में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ ज्यादा डाउट्स फोटोग्राफ को लेके होता है कि फोटोग्राफ कब का बना हुआ होना चाहिए, उसकी क्या कंडीशनें होनी चाहिए, सिग्नेचर और लेफ्ट एंड राइट हैंड के थंब और फिंगर का भी इंप्रेशन का यहाँ हम चर्चा करेंगे, किस किस कंडीशन की होनी चाहिए ये। साथ ही हम मिनिमम मार्क्स की बात भी करेंगे, कौन-कौन से कैंडिडेट नीट की एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं, उन सब की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं एग्जामिनेशन कोड की, जो 1 टू 7 तक दिया गया है एग्जामिनेशन कोड, वो कौन-कौन से स्टूडेंट के लिए कौन सा कोड एप्लीकेबल है। तो जो कैंडिडेट्स इस साल ट्वेल्थ की एग्जाम दे रहे हैं, मतलब 24 में ट्वेल्थ की एग्जाम के लिए अपीयर हो रहे हैं, उन कैंडिडेट्स को कोड 1 यहां पर फिल करना है। अगर वो ट्वेल्थ की एग्जाम की डिटेल्स फिल करते हैं तो उसमें पासिंग स्टेटस में दो ऑप्शन आते हैं, एक आता है पास्ट का और एक आता है अपीयरिंग का। तो पास उन्होंने अभी तक किया नहीं है, एग्जाम लगी नहीं है या फिर रिजल्ट आया नहीं है, तो वो अपीयरिंग ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अपीयरिंग ऑप्शन जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो एग्जामिनेशन कोड में उनको code one select, code one show होगा, सिर्फ एक ही कोड शो होगा उनको अपीयरिंग कैंडिडेट्स को कोड 1, तो वो कोड 1 इनको सेलेक्ट करना है यहाँ पर। लेकिन कंडीशन ये है कि इन कैंडिडेट्स को इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट में पास होना चाहिए जब first round ऑफ counseling हो रही है, यानी first round ऑफ counseling के टाइम पर ये इनका रिजल्ट आ जाना चाहिए और इन सब्जेक्ट्स में पास होना चाहिए। और मिनिमम मार्क्स की कंडीशन भी आगे मैं आपको बताऊंगा, उतने मिनिमम मार्क्स सब्जेक्ट में होना चाहिए इनके। तो ये कंडीशन कोड 1 सब्जेक्ट जो कोड 1 भरेंगे उन कैंडिडेट्स के लिए है, और जो अपीयरिंग कैंडिडेट्स हैं वो कोड 1 फिल करेंगे। अब जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली है वो कैंडिडेट यहाँ कोड 2 फिल करेंगे, यानी कि जिन कैंडिडेट्स ने ट्वेल्थ ईयर्स की स्टडी कंप्लीट कर ली है, twelfth class physics, chemistry, biology या बायोटेक्नोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट के साथ पास कर ली है, वो कैंडिडेट्स कोड 2 यहाँ फिल करेंगे। तो दो प्रकार की कंडीशनें हो गई, कोड 1 वो कैंडिडेट्स फिल करेंगे ये अपेयरिंग कैंडिडेट्स हैं और कोड टू जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली है। है यानी national institute of open schooling से अगर ट्वेल्थ क्लास पास की है वो भी कैंडिडेट नीट की एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं। इसके बाद स्टेट ओपन स्कूल से पास की है वो भी कैंडिडेट्स हैं, वो इसके लिए एलिजिबल हैं। और private कैंडिडेट हैं जो रिकॉग्नाइज्ड स्टेट बोर्ड से जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास की है private कैंडिडेट ने, वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। बायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी अगर जिनके एडिशनल सब्जेक्ट था, एडिशनल सब्जेक्ट था बायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी, वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं NEET 24 एग्जाम के लिए। अभी इसका केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, जब तक इसका आउटकम नहीं आता है तब तक ये कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं NEET 24 की एग्जाम के लिए। तो एडिशनल सब्जेक्ट वाले भी, एनवाईएस वाले भी, private कैंडिडेट्स भी और स्टेट के जो ओपन स्कूल कैंडिडेट हैं वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। और बाकी जो government स्टेट बोर्ड्स होते हैं उसके कैंडिडेट्स तो इसमें एलिजिबल हैं ही। तो कोड टू उन कैंडिडेट्स को फिल करना है जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास की है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी से और इंग्लिश उनके सब्जेक्ट रहा है और एडिशनल सब्जेक्ट रहे हैं जिसके बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी, तो वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। तो कोड टू उन कैंडिडेट्स को फिल करना है। अब कोड थ्री है वो इंटरमीडिएट या प्री डिग्री एग्जामिनेशन, कुछ स्टेट में ये एग्जाम होती है ये, और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी से ये एग्जाम इन्होंने पास की है प्री डिग्री एग्जामिनेशन, तो वो यहाँ कोड थ्री फिल कर सकते हैं। इसके बाद कोड फोर प्री प्रोफेशनल और pre medical examination physics, chemistry, biology और बायोटेक्नोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट के साथ जिन्होंने पास की है वो यहाँ पर कोड फोर फिल कर सकते हैं। कोड फाइव वो कैंडिडेट फिल कर सकते हैं जिन्होंने first year three year degree course में रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट से पास कर ली है, वो कोड फाइव फिल कर सकते हैं। ये बीएससी फर्स्ट ईयर वाले कैंडिडेट्स भी इसमें एलिजिबल हैं, यानी कि बीएससी अगर फर्स्ट ईयर पास कर लिए है, second ईयर में चले गए हैं, तो वो कैंडिडेट भी कोड फाइव यहाँ फिल कर सकते हैं। इसके बाद में जिन्होंने बीएससी कंप्लीट कर ली है वो कोड सिक्स यहाँ पर फिल करेंगे और कोड सेवन है वो आउट कंट्री यानी अबोर्ड के लिए है।
तो मेनली कोड दो ही हैं, कोड वन और कोड टू। और जिन्होंने बीएससी कंप्लीट कर ली है वो कोड सिक्स यहाँ फिल कर सकते हैं। जो बीएससी second ईयर में है, फर्स्ट ईयर पास कर ली है, वो कोड फाइव फिल कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी कैंडिडेट्स, इसके अलावा जैसे कोड फाइव का और कोड सिक्स का मैंने बताया है, इसके अलावा बाकी कैंडिडेट्स कोड टू फिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। जैसा कि किसी कैंडिडेट ने bds में admission ले लिया तो bds में यहाँ किसी भी कोड में कंडीशन नहीं दे रखी है, क्योंकि कोड थ्री का देखते हैं तो इसमें भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी है, बीडी bds में फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होती नहीं है, इसके बाद में सब्जेक्ट होता नहीं है, वो अलग अलग सब्जेक्ट है उसके। इसके बाद में कोड फोर में, सॉरी कोड फोर में भी ऐसा लिखा गया है, कोड फोर में भी कंडीशन नहीं है। प्री प्रोफेशनल और प्री medical एग्जामिनेशन अगर देखते हैं तो वो physics chemistry biology biotechnology English ऐसी इस प्रकार के सब्जेक्ट्स आते नहीं है। तो जो कैंडिडेट्स bds कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर में है, second ईयर में है, थर्ड ईयर में है, या बीएमएस, bhms, बीयूएमएस, bsms या वेटनरी course कर रहे हैं, तो वो कोड टू ही फिल करेंगे। बाकी सारे कोड की यहाँ किसी भी उनका यहाँ कोड में कंडीशन नहीं आ रहा है, वो कोड टू फिल करेंगे, कोई गलती नहीं है। क्योंकि नीट का जो क्वालिफाइंग एग्जाम है वो ट्वेल्थ क्लास है और आप ट्वेल्थ क्लास पास कर चुके हैं, उसकी डिटेल्स दे रहे हैं आप, तो वो कैंडिडेट्स कोड टू फिल करेंगे, कोई मिस्टेक नहीं है यहाँ पर, कोई गलती नहीं होगी आपकी। तो कोड के बारे में मैं आपको फिर से एक बार समराइज करवा देता हूं। Code one appearing candidate fill करेंगे, कोड टू जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या बायो टेक्नोलॉजी और इंग्लिश साथ में होना चाहिए, वो कोड टू फिल करेंगे। इसके बाद कोड थ्री जहां पर प्री डिग्री course होता है वो फिल करेंगे। कोड फोर जो प्री प्रोफेशनल या फिर प्री medical एग्जाम वाले कैंडिडेट फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी वाले कोड फोर फिल करेंगे। कोड फाइव फिल करेंगे जो बीएससी second ईयर कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर पास कर ली है। कोड सिक्स करेंगे जिन्होंने फाइनल कर ली है बीएससी। इसके अलावा अगर किसी भी कैंडिडेट को कुछ समझ में नहीं आ रहा है, उन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली है और दूसरे course कर रहे हैं, तो वो कोड टू फिल कर देंगे, तो यहाँ कोई गलती नहीं है, किसी प्रकार की कोई मिस्टेक नहीं होगी यहाँ पर। तो ये इस प्रकार से कोड आप फिल कर सकते हैं, कोड का इतना बड़ा इश्यू नहीं है। कोड आप जब करेक्शन विंडो ओपन होगा तब भी आप इसमें करेक्ट कर सकते हैं अगर आपने अभी गलत कोड फिल कर दिया तो। इसके बाद में हम बात करते हैं मिनिमम मार्क्स की, कि नीट के एग्जाम के लिए मिनिमम मार्क्स क्या चाहिए। तो नीट के एग्जाम के लिए देखो इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट में पास होना चाहिए इंडिविजुअली।
हर एक सब्जेक्ट में पास होना चाहिए। उसके बाद जो कैंडिडेट्स जनरल और ईडब्ल्यूएस के हैं, जो कैंडिडेट्स जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं, जनरल कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं, वो ट्वेल्थ क्लास में तीन सब्जेक्ट में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी, इन तीन सब्जेक्ट में 50 परसेंट एग्रीगेट्स मार्क्स जरूरी है इनका। एग्रीगेट का मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों सब्जेक्ट का टोटल 50 परसेंट होना चाहिए जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। मतलब मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, मान लो किसी स्टूडेंट के फिजिक्स में 57 मार्क्स आए हैं, फिजिक्स में 57 मार्क्स आए हैं, केमिस्ट्री में उसके 43 मार्क्स ही रह गए हैं, बायो में उसके 60 मार्क्स आ गए हैं, तो वो कैंडिडेट्स एलिजिबल है नीट की एग्जाम के लिए, क्योंकि इन तीनों का टोटल 50 परसेंट से ज्यादा हो रहा है, 60 परसेंट फिफ्टी परसेंट से ज्यादा हो रहा है, तो ये कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। ये जरूरी नहीं है कि इसमें भी आपको 50 परसेंट सब्जेक्ट वाइज जरूरी नहीं है कि 50 परसेंट होना चाहिए, इन तीनों का टोटल 50 परसेंट होना चाहिए। यानी कि आप 300, सॉरी अगर 100 सौ का एग्जाम है तो 300 से डिवाइड कर सकते हैं इसमें, यानी कि अगर 300 का एग्जाम है तो 300 का 50 परसेंट आपको 150 मार्क्स से, से ज्यादा चाहिए, इसमें 150 मार्क्स या इससे ज्यादा चाहिए 50 परसेंट। तो ये तो हो गई जनरल ईडब्ल्यूएस की कंडीशन। बाकी सारी जो कैटेगरी बच गई उनको 40 परसेंट चाहिए इन तीनों सब्जेक्ट में, एससी, एसटी, ओबीसी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, दिव्यांग कैंडिडेट, इनको 40 परसेंट चाहिए इन तीनों सब्जेक्ट में, और इंडिविजुअली पास होना चाहिए चार सब्जेक्ट में, तो इन तीनों का टोटल 40 परसेंट होना चाहिए उनके लिए। तो ये कंडीशन है मिनिमम मार्क्स की। मिनिमम मार्क्स के बारे में भी स्टूडेंट्स को काफी डाउट होता है और इस डाउट के कारण काफी सारे स्टूडेंट फॉर्म फिल भी नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं मेरे तो एक सब्जेक्ट में 50 परसेंट से मार्क्स कम है, मैं भर पाऊँगा या नहीं भर पाऊँगा फॉर्म। तो ये मैंने आपको बता दिया है इसमें। अब बात करें हम सर्टिफिकेट्स की, caste certificate, OBC, EWS, SC, ST. तो ये जो सर्टिफिकेट्स हैं इस बार से आपको ऑनलाइन फॉर्म में अपलोड नहीं करने हैं, यानी कास्ट सर्टिफिकेट इस बार से नीट का जो ऑनलाइन application form फिल करेंगे उसमें अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है इनको। लेकिन counseling के टाइम में आपके पास में वैलिड कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, यानी कि जो ओबीसी कैटेगरी फिल कर रहे हैं अभी तो उनको पास ओबीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, क्योंकि उनको ओबीसी से seat अलॉट होगी। एससी का है तो एससी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, एसटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो अभी सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है, आप आराम से counseling की टाइम में सर्टिफिकेट नया बनवा सकते हैं और उस समय आप सर्टिफिकेट काम में ले सकते हैं। अब बात करें सर्टिफिकेट की वैलिडिटी के बारे में कि कब का वैलिड, कब का सर्टिफिकेट मान्य होगा इसमें। तो देखो जो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का सर्टिफिकेट है, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का सर्टिफिकेट होता है वो एक साल के लिए मान्य होता है, एक साल के लिए मान्य होता है। तो जब counseling होगी आपकी, उससे पहले अगर एक साल तक आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है तो वो आपका चल जाएगा, नहीं तो आप counseling में नया सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हैं ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट्स। इसके अलावा एससी और एसटी कैंडिडेट्स एक ही बार सर्टिफिकेट बनता है इनका। अगर सर्टिफिकेट बना हुआ है, चाहे उसकी वैलिडिटी कितना पुराना ही है, उसकी कोई वैलिडिटी नहीं होती है। ये आपका एससी और एसटी का सर्टिफिकेट counseling के टाइम में चल जाएगा, ये कभी का भी बना हुआ हो। तो ये इसकी वैलिडिटी है एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के सर्टिफिकेट की। बाकी जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं, दिव्यांग कैंडिडेट हैं, उनका medical बोर्ड से सर्टिफिकेट बना हुआ होना चाहिए और वो सर्टिफिकेट भी अपलोड करना है, वो सर्टिफिकेट अपलोड करना है। लेकिन कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है ऑनलाइन सर्टिफिकेट में, आपको counseling के टाइम में इसकी रिक्वायरमेंट होगी। अब बात करते हैं हम फोटोग्राफ्स के बारे में। जो फोटो आपको दो प्रकार की फोटो अपलोड करनी है, पासपोर्ट साइज की और पोस्ट कार्ड साइज की। पोस्ट कार्ड साइज की फोटो बड़ी होती है। तो ये जो फोटोग्राफ है आपकी, ये यहाँ कंडीशन ये है कि इस प्रकार की फोटोग्राफ होनी चाहिए आपकी, जैसे कि बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, यहाँ कैंडिडेट का नाम होना चाहिए और कौन सी तारीख को फोटो ली है वो होनी चाहिए। ये जो फोटो होनी चाहिए वो एक एक दो हजार चौबीस के बाद की होनी चाहिए, यानी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी फोर के बाद की फोटो होनी चाहिए, इससे पहले की फोटो नहीं चलेगी। यहाँ जो आप डेट यहाँ मेंशन करवा रहे हैं, ये डेट एक एक दो हजार चौबीस के बाद की होनी चाहिए, दो हजार एक एक दो हजार चौबीस की हो या उसके बाद की हो, फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी फोर के बाद की होनी चाहिए ये। इसके बाद में फोटोग्राफ्स हैं वो 80% फेस कवर होना चाहिए, ईयर जो आपके हैं वो दोनों विजिबल होनी चाहिए और व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए फोटो का। तो ये फोटो की कंडीशन है, दोनों फोटो की यही कंडीशन है। पोस्ट कार्ड साइज की फोटो की, जो पोस्ट कार्ड साइज की फोटो होती है फोर इंटू सिक्स इंचेज की होती है, और जो पासपोर्ट साइज की फोटो है वो आप जानते ही हैं, छोटी फोटो होती है वो। तो इस प्रकार से आप फोटो की कंडीशन देख करके आपने फोटो यहाँ अपलोड करनी है। अब बात करें हम जो आपको दोनों हैंड्स के फिंगर और थंब यहाँ इंप्रेस करके अपलोड करने हैं, तो यहाँ आप सभी फिंगर और थंब के एक बार पैड से इंक लगा लें और एक व्हाइट पेज लेकर के उस व्हाइट पेज पर दोनों हाथ इस प्रकार से रख दें, ये लेफ्ट और ये राइट। तो इस प्रकार से आपकी अंगुलियां आ जाएंगी, इसके निशान आ जाएंगे। जो ये दिखाया हुआ है इस प्रकार से पूरी अंगुली, अंगूठा इस प्रकार से आ जाना चाहिए। तो इस प्रकार से आपको दोनों हैंड्स के अंगुली और ये अंगूठा लगाना है, अपलोड करना है। सिग्नेचर आपके रनिंग हैंड में होनी चाहिए, ये ब्लैक इंक से होना चाहिए, ब्लैक इंक से होना चाहिए, सिग्नेचर आपके ब्लैक इंक से होनी चाहिए। यहाँ पर ये कंडीशन है इसकी, ब्लैक इंक से। बाकी वैसे भी नॉर्मल से भी करते हैं स्टूडेंट, ऐसी कोई प्रॉब्लम होती नहीं है, फिर भी आपके ब्लैक इंक से सिग्नेचर होनी चाहिए यहाँ पर। अब हम आगे बात करते हैं कि और आगे कौन-कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है application form में। तो इसके लिए इसके लिए मैंने दो पार्ट में वीडियो बनाया है, पूरे application form को एक एक कॉलम में क्या-क्या फिल करना है ये समझाया है। तो इस वीडियो के चैनल सर्च करके, इस चैनल का वीडियो सर्च करके आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे आपने फॉर्म फिल करना है। हालांकि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उस वीडियो के दोनों पार्ट का लिंक डाल दूंगा, तो आप application form फिल करेंगे तो किसी प्रकार की कोई मिस्टेक नहीं होगी। फिर भी आपको कोई डाउट्स होता है तो आप हमारे कमेंट्स में लिख सकते हैं, हम आपको रिप्लाई अवश्य देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।